हेलो गाइज आज हम सीखेंगे कि आप अपने कंप्यूटर के अंदर वर्चुल बॉक्स कैसे इस्टॉल कर सकते हैं वर्चुल बॉक्स इस्टॉल करने के लिए सबसे पहले हमें वर्चुल बॉक्स का सौफ्टेर चाहिए होगा उसके बाद हमें जो विंडो हम उसमें यूज लोस्त करना चाहते वर्चुल बोक्स के अंदर उसकी इमेज फाइल होगी तो सबसे पहले हमें अगर हमार पास वर्चुल बॉक्स इस्टॉल नहीं है तो इस्टॉल कर ले और आपके पद डाउनलोड नहीं तो डाउनलोड कर सकते हैं उसका लिंग में आपको डिप्स्क्रिप्शन बॉक्स में देद दूगा वहाँ पर किलिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं वर्चुल बॉक्स इसके बाद हमें नेक्स्ट पर किलिक करना है नेक्स्ट करना है इसके बाद फिर नेक्स्ट करना है नेक्स्ट करने के बाद हमें सब पर चेक लाकर नेक्स्ट कर देना है जिससे नेक्स्ट कर देंगे तो यह प्रोपर इस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा और इस्टॉल होन के बाद हमार पास इसका शोटकट जो आइकन है जो हमें यूज करना है वो डेक्स्टोप पर आटोमेटिकली आ जाएगा तो यहां पर हमारा डाय वर्च्टॉल बोक्स स्टॉल हो गया है और हमें फिनिश पर क्लिक करते हैं आपको यहले एक唯। वर्चुल बॉक्स का जो ब्लू कलर के अंदर है इस पर जैसे डबल क्लिक करेंगे तो इस टाइप का वर्पास स्क्रीन आ जाएगी अब यहां पर हमें क्या करना होगा कि वर्चुल बॉक्स स्ट्रोल तो हो गया है अभी में हमारा पास जो वर्चुल मशीन है वो कन्विगर करनी होगी तब जाएके अमारा जो Windows हम जो चाह रहे हैं वो अमारा काम कर पाए Mmm तो सबसे पहले हमें क्या करना है आपको new पर click करना होगा जैसे आप new पर click करते हैं यहां पर आपको अपना name डालना होगा जो भी आप नाम डालना चाहते हैं तो यहां पे में अपना नाम डाल दूँगा उसके बाद सेकिंड जो औप्षिन है यहां पर हैले मं अपना नाम डाल देता हूं तुमय ने अपना यहां नाम डाल दिया उसके बाद जो शेकिंड ब्र sufficient करना चाहते रहा on इसमें स्टोर्ल करना चाहते Windows या Microsoft आप चाहें वह इसमें इस टोल कर सकते हैं Linux वगेरा जो भी आपको आप चाहते हैं वह इसमें आप यूज्स कर सकते तो मैं Microsoft Windows लगोंगा तो मैंने वह सेट कर लिया आप कौन सा windows इस्टोर करना चाहते हैं Windows 7 64 बीट या विंडोस ऐट 30 टू बिट जो आप क через जो आप चाते हैं वह आप इस में स्टौल कर सकते हैं तो यहां पर मैं विंडोस ऐट 30 टू बीट लेने की सोच रहा हूं आप जो चाहें वह सेलेक्ट कर सकते हैं यहां पर आपको सभी तरहके औस दिक जादें जितने भी Windows यह servers होते हैं वो आप यहां पर install कर सकते हैं और आप सीखने के लिए भी install करना चाह रहे हैं तो वो यहां से install करके अच्छे तरी से सीख सकते हैं अगर आप बाद में चाहे तो अपने पूरे computer में install भी कर सकते हैं तो यहां पर सबसे पहले में windows 8 32 bit ले लेता हूं और next पर क्लिक कर दूँगा next पर क्लिक करने के बाद यह option दे रहा है इस option में पूछ रहा है कि आप अपने memory का size जो है 4GB तक बढ़ा सकते हैं तो यहां पर आपको size दिख जाता है आप चाहे तो संके next कर सकते जिससे का decrease और increase हो जाएगा set फोजाएगा तो यहां पर मुझे इतना ठीक लग रहा है जो मैं कर चाह रहा हूं मेरे पर गर तुम्हारी और आपक इसको शैट कर देता हूं और next पर क्लिक कर देता हूं इसके बाद हमें यहां पर हमारी hard ecks पर होते करना होगा You इतना जी भी कि हम इसमें harddix बनाना चाहते हैं वह अगर हमारी अगर हमारा पसको अलक्सकों drive है यामसी ड्राइव के अंदर included करना चाहते हैं तो यहां से select कर सकते हैं तो यहां पर आपको create virtual harddix now पे create करना होगा तो यहां पर create now पे click कर देता हूं उसके बाद यहां पर आपको hardx file type पे select करना होगा तो मैं मुझे यहां पर VDI यानि की virtual image चाहिए तो मैं वो select करके यहां पर next पर click कर दूँगा next पर click करने के बाद यहां storage and physical hardx set करना होता है तो मैं dynamic dynamically send करूँगा तो यहां पर इसको next कर दूँगा उसके बाद file location size पूछ रहा है वह यह कितनी size होने वाली है तो यहां पर मैं यह 40 GB के ही रहने दूँगा तो इसके बाद यहां पर अगर आप चाहिए तो इसको increase and decrease कर सकते हैं तो मैं को इतना ठीक लग रहा है यहां इतनी ठीक है तो मैं इसको इसे सबसे से रहें दूँगा और create by click कर दो आजए से हम create पर click करेंगे यह create हो जाएगी तो create पर click करके मैं देखता हूं उसके बाद ही create हो गई है अब हमें क्या करना होगा तब जागे हमारे windows इसके अंदर virtual books के अंदर install होगी तो सबसे पहले हमें उसके लिए क्या करना होगा आपको इसकी setting में जाना होगा तो सामने आपको एक orange color का setting का option दिख रहा होगा उस पर आपको click करना होगा याप इस पर right click करके setting में जा सकते हैं तो यहां पर मैं इस तरह से setting में जाऊंगा जैसे इस पर click करूंगा setting पर तो यहां पर इस तरह का option खुलेगा उसके बाद चोथे डंबर पर एक storage का option दिख रहा होगा आपको वहां पर storage पर click करूंगा तो जैसे storage पर click करता हूं तो मेरे को यहां पे तीन option दिख रहे हैं तो empty पे click कर दूँगा जैसे empty पे click कर दूँगा रat side में में से सीडी का ऐकन दिख रहा होगा या पिर आप यहांसे भी attached कर सकते removal attachment अगर आप अलग से अरथ करना चाहते हैं तो आपको एक blue color का option दिख रहा होगा जिसमें cd image बनीवी है उस पर click करके आप अपनी image file का path दे सकते हैं जहां पर भी वो image पड़ी हो c drive में, e drive में या d drive में उसको select कर सकते हैं तो अब मैं आपको select करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप उसको select कर सकते हैं जैसे हम image उस cd के उपर click करेंगे, यहां पर हमें choose a virtual optic dix का option आपको click करना होगा जैसे आप इस पर click करेंगे, यह direct करेगा अपने उस location पर जहां से आपको अपनी image file चूज करनी है तो यहां से आप, जहां आपकी image file पड़ी है, वहां से उसको select करा दे, तो मेरी image file यहां पड़ी है हम इस पर जैसे double click करता हूँ, यह open पर click करता हूँ, यह इस तरह से open हो जाती है उसके बाद मुझे यहां करना होगा, okay, जैसे मैं okay, click करता हूँ, तो इस type से ही है, मुझे दिख जाती है उसके बाद यहां पर green कर लगा, start का option दिख रहागा, उस पर click कर दे click करने के बाद, एक या दो मिनिट का time लगेगा, और यह थोड़ी सी processing करेगा और हो सकता है, system के coding कम या ज़्यादा time लगा सकता है, उसके बाद यहां पर इस तरह का dial up box आएगा, और थोड़ी सी processing होती है, जैसे एक पर सिंट पर सिंट पर सिंट होने के बाद, इस तरह का आपके सिराम ने boot का option आ जाता है, windows 8 का next पर क्लिक करें, next पर करने के बाद install now करें, अब आपको आगे तो पता ही होगा, किस तरह के से हम windows install करते हैं, तो मैं आपको continue बता देता हूँ, इसमें एक छोटी सी problem यह आती है, कि जब यह setup start होता है, तो virtual machine चलते चलते पुश जाती है, यानि कि चलत की है, यानि कि इसमें activation की है, वो डाल ली है, तो आपको भी fake की डाल सकते हैं, मेरे पास कोई अलग सकी नहीं पड़ी है, तो मैंने यहाँ पे internet पर सार्च करके वो kit डाल देता हूँ, तो यहाँ पे आपको इसी भी key internet पर देख के डाल सकते हैं, अगर आपको नहीं मिली तो आप जिसे next पर click करेंगे तो यह activate ले लेगा, इसके बाद यह process next पर चला जाएगा, यहाँ पर click कर आए, इसके बाद यहाँ पर चेक मार्क लगा रहा है, और next पर click कर देना है, इसके बाद यहाँ पर custom install पर click करना है, उसके बाद यहाँ नियू partition create करना है, जो हमने size दिया तहां ता हमने पैstormgent के इस तो पर्मिन कर के इस डूल्ब पर क्लिफ कर देना इभाए यहां पर हमिशनेस्च्ट पड़ मोडे कर दें करते हों समय बिक छुक्त année जाती है यानि के रुख जाती है तो यहां पे मशीन पर जाकि उसको पुश और डिसेबल कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर हमारे जो विंडोस इस्ट्रलेशन स्टार्ट हो गई है और यहां पर कुछ टाइम लेता है यह विंडोस इस्टूलेशन पूरा उतना ही टाइम लेता है जितले हम basically कोई computer format करते हैं पूरा तब जब वो टाइम लेता है वही का वही टाइम यहां पर हमारी यह वर्चुल बॉक्स लेगा उसके बाद यहां पर अगर हमरे पास कोई प्रॉब्लम आ जाती है इस टाइप की एरर तो हमें कुछ नहीं करना है आपको simply आपको do not show the message again इस नाम का एक error दिख रहा होगा उस पर आपको चेक लगाना है और ओके पर क्लिक कर देना है तो यहां पर मैंने चेक लगा दिया है और उसके बाद में ओके पर क्लिक कर देता हूँ अब जो हमारा windows installation mode था वो चलते चलते रुख गया है because push हो गया है उस message के कारण तो यहां पर हमें यह option दिखाए दे रहा है हमें कुछ नहीं करना है उसको वापिस restart करने के लिए यहां पर आपको एक machine नाम का एक option दिख रहा होगा second file के आगे उस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो हमारी जो windows रुख गई है installation start होते वे वापिस continue हो जाएगी तो यहां पर री continue करने के लिए push पर क्लिक करूँगा तो री continue हो गई है तो इस तरीके से वापिस आप इसको री continue कर सकते हैं और उसके बाद आपके जो system का timing है यानि कि जो आपको system की configuration के coding आपका windows जल्दी जल्दी install होना start हो जाएगा तो यहां पर हमारा जो computer है वो इस तरीके से start हो गया है और 8% हो गया है यहां पर तो थोड़े time के बाद आपका जो computer है पूरी तरीके से install हो जाएगा तो यहां पर आपको basically थोड़ा wait करना होगा तो दोस्तों यहां पर जब तक हमारी windows इस्टोल नहीं हो जाती तब तक हम थोड़ा यहां पर wait कर लेते हैं तो दोस्तों यहां पर इस थरीके से installation complete हो जाता है और हमारा जो computer है वह आप दुबारा restart हो जाएगा और restart होने के बाद जिस तरह के जब हमारा computer restart होता है तो हमें motherboard का नाम बताता है उस तरह के से यहां पर यह virtual box का नाम बताएगा जो आपने इस्टोल कर रहा है उसके बाद यहां पर हमारा जो window इस्टोल हुआ है वह ready होना start हो जाएगा यानि कि आपका 7 होगा तो 7 start होगा अगर आपका 8 आपने इस्टोल किया तो 8 ready होगा जो installation अभी complete हुआ था जो इसने लिए थे वह एक बार वापिर रीचेकिंग करेगा और उसको दुबारा डिवाइस रेडी करेगा यानि कि 100% डिवाइस रेडी होने के बाद यह ले जाता हमें कुछ basic setting के उपर rewrite करेगा तो यहाँ पर rewrite करता है हमारे इस system पर और यहाँ पर हमें इसमें हमारा PC का नाम set करना होता है आप चाहें तो कुछ भी नाम दे सकते हैं आपको जो setting चाहिए yes or no कर सकते हैं जैसी जैसी आपको setting चाहिए उसके according आपको आगे next next apply करना है मुझे installation नहीं चा यहाँ पर next next क्लिक करता होंगा और थोड़ा सब्सक्राइब माइक्रो सेकिंड का टाइम लेता है और हमारा जो Windows account है वो set होता है तो यहाँ पर इस तरीके से आपका Windows account set होता है अगर आप चाहें अगर आपका Microsoft account बना हुआ है तो आपना Microsoft account का username and password डाल सकते हैं Microsoft account का ID password same Gmail ID और password के according होता है बस हमें उससे verify करना होता है Gmail account को Microsoft account से तो यहाँ पर हमारा जो setup completely install हो गया है अब थोड़ा सा वेट कर लेते हैं desktop आने के लिए तो यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया था कि Windows 8 या 10 आप install करते हैं तो यहाँ पर Microsoft account का ID और password देना होता है तो मेरा तो Microsoft account बना ह है तो मैं जिस email ID से बना हुआ है तो वह email ID डाल देता हूं अगर आपका Microsoft account नहीं बना हुआ है तो आप Microsoft account बना ले और तो वह email ID password यहाँ डाले बिकोज उसके बगेर थोड़ी problem होगी अगर आप Microsoft account नहीं बनाएंगे तो आपका जो प्रोसेस है वह यहीं रुख जाएगा तो आप Microsoft account का ID password यहाँ डाल दे मेरे पास बना हुआ है तो मैंने email ID डाल दी है अब उसके बाद मैं डाल देता हूं सकता है आप से step to step verification भी ले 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 तो आपके पास यहाँ पर आपको अपना mobile का last digit number डालना होगा जिससे कि यह verify कर सकेगी भाई यह हमारा जो नंबर आपने डाला है वह verify है या नहीं तो यह verify करेगा आपके पास उसका एक OTP आता है और वह OTP आपको यह डालना होता है OTP जैसे डालेंगे तब जाके यह rewrite करता है आपको इसके account पर और तब उसके माइक्रो सेकिंड का एक process होता है उसके बाद आपका जो desktop पर वह आ जाता है तो यहां पर यह basically setting में इसलिए बता रहा हूं कि अगर आप Windows इस्टोल करते है Windows 8 यह 10 तो अगर आप यह basic setting नहीं और आपको काफी problem आएगी तो यह setting हमें Windows इस्टोल करते टाइम ही कर लेनी चाहिए उससे यह फाइदा होता है कि हम जब हमारे Windows को access करते हैं उसमें कोई काम करते हैं तो आगे चलके हमें कोई problems नहीं आती है और हमारा जो proper setting है वो हमारा अभी installation time में ही हो जाता है तो यह हमार जो setup है वो proper start हो गया है और कुछ time ले रहा है account create करने के लिए हमें desktop की तरफ ले जाने के लिए तो थोड़ा सा time ले सकता है यहाँ पे हम थोड़ा wait कर लेते हैं और उसके बाद हमारे पास e-computer restart हो गया है तो यहाँ पे हमें Windows start हो गई है और हाइक आप आया है यानि कि जो setting ह वो install हो रही है जो हमने setting set करी है वो उसके updates ले रहा है और उसके जो driver है वो install हो रहे हैं और हमारा कुछ ही second के अंदर हमारा जो system है वो ready हो जाएगा तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा wait करना होगा तब तक कि मैं कर देता हूं थोड़ा से वीडियो को इसकी तो दोस्तों इस तर साथ उसके बाद आप अगर चाहें कि हमारा desktop का आइकन लाना है तो राइफ्ट क्रिक करके परस्नलाइज में जाके चेंड डेक्स्टॉप आइकन पर चेक करके हम वो वो डेक्स्टॉप पर लाना चाहते हैं उस पर चेक लगा लीजिए उसके बाद अपलाइं डॉक कर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने desktop आइकन आजाएंगे तो दोस्तो इस तरीके से आप अपने computer के अंदर desktop आइकन ला सकते हैं और अपना Windows इस्टॉल कर सकते हैं तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा आप हमें जरूर बताएं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें कमेंट कर रहें और अभी तक आपने हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब भी करें बिकोज इसी तरह के टेकनिकल वीडियो हम हमेशा लाते रहते हैं तो अभी तक के लिए इतना ही मिलते हैं फिर नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खुदा आफिस एंड बाइब खिस एंड दो आज हैं बाइब बाइब यह पहीं किया हम तक किया हम जब रहा हम धुदा हैं झार दो सबस्कित कोजई बाइब बाई प्राइब हैं?